आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आयूश चत्रांश शेलेस बॉलेटिंग के शुरुवात इस वक्की बड़ी और एहम खबर के साथ करते हैं जो मरीज हैं उनको यहाँ पर भरती किया जा रहा था और आरोग्यम दा मेडी सिटी यहाँ पर यह बड़ी कारवाई देखने को मिली है ग्वालियर से यह बड़ी खबर है आरोग्यम दा मेडी सिटी हॉस्पिटल पर चापा पड़ा है आयूश मान के जो मरीज हैं फर्जी त पर ये शापा बढ़ा है, रेहाईशी लाका है, लेकिन यहाँ पर इसको अस्पताल को संचालित किया जा रहा था, जबर स्टेट के पास स्वास के भाग की तीम ने बड़ी कारवाई की है, और आरूप ये भी हैं कि आयुश्मान जो काट धारक हैं, उनकी फर्जी तरीके से भरती करके चुना लगाने की कोशिश भी यहाँ पर की जा रही था, बड़ी और रहम खबर, बड़ी जानकारी है, जबलपूर से, माफ के जगाज वालियर से, जहाँ पर आरूग्यम दा मेडी सिटी हॉस्पिटल पर ये शापा पड़ा है, और आयुश्मान के जो फर्जी मरीज हैं उनको यहाँ पर भरती करके, उनका जो पैसा है वो लिया जा रहा था, बड़ी जानकारी के साथ, संजय आरूग्यम दा मेडी सिटी हॉस्पिटल पर छापा पड़ा है, क्या जानकारी है? तो तमाम सारे बिंदूओं पर जाकर जाज करेगी, चाहे फारे रहन उनिजु का मामला हूँ, चाहे एज़ार का मामला हूँ, चाहे आयुश्मान योजना का मामला हूँ, तो कहीं न कहीं, वहाँ पर टीम गई, तो उनको साब तोर पर एक हॉस्पिटल था, जो मेडी सिट चेक करने के लिए उनको गई थी, विवस्ता चेक करने के लिए गई थी, लेकिन टीम को अचानक से इतना बड़ा फर्जी बाड़ा हाथ लगा है, तो गईना कहीं ये हॉस्पिटल संचालक की तो उसके बड़ा कारवाई हो ही रही है, लेकिन एहम बात यह है कि जो आईश् करोड़ों रुपया कमा रहे हैं, तो एक बड़ा सवाल उटता है यहाँ पर, अलागी कारवाई की बात यह मैं चो कह रहे हैं, लेकिन नहीं बात यह है, तो यह कब तक जारी होगा, प्रशासर किस तरीके से संग्यान लेता है, क्या कारवाई करता है, देखने वारी बात हो किस तरीके संग।